कि मोबाइल जो गेम्स हैं उनसे ज़्यादा बेटर होते हैं पीसी गेम्स और कंसोल्स गेम्स। आप अगले 10 साल में क्या अचीव करने वाले हो, ठीक है, वो आप बताओ 10 साल में क्या अचीव करने वाले हो कि यहाँ पहुँच जाओगे, ये कर लोगे, ये अचीव कर लोगे। अब अपने आप से आप ये क्वेश्चन पूछो कि मैं वो चीज़ छः महीनों में क्यों नहीं कर सकता।
IG आपका कभी मन किया अपना स्टोर खोलने का या फिर अपना प्री बिल्ड पीसीज का प्लेटफॉर्म बनाने का?
अरे मे, मेरा तो आज से मेरा ज़माने पहले से मन था।
So hi guys welcome back to a new podcast और आज के podcast में हमारे साथ हैं IG आप इन्हें indian gamer के नाम से जानते होंगे और कुछ कुछ लोग इनको ब्लू जैकेट वाले भैया के नाम से भी जानते हैं। आज के इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं यूट्यूब एज अ बिजनेस के बारे में कि कैसे आप अपना कंटेंट क्रिएशन गेम है उसको ऑटोमेट कर सकते हो, कैसे उसको और ज़्यादा ग्रो कर सकते हो। हम जो है बात करेंगे फ्यूचर ऑफ PC gaming के बारे में कि इंडिया में PC gaming का क्या स्टेट है, क्या चल रहा है और उसका फ्यूचर क्या रहने वाला है, अभी क्या क्या दिक्कतें आने वाली हैं।
हाय indian gamers, मैं हूँ IG और अपना यूट्यूब चैनल है indian gamers और उस पर हम बात करते हैं कि गेमिंग पीसीज कैसे बनाएं और गेम्स को कैसे एंजॉय करें और भी कई चीज़ों के बारे में बात करते हैं। और अगर अच्छा लगे तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो ज़रूर चेक कीजिएगा।
ये सिचुएशन अभी भी ख़त्म नहीं हुई है, डबल डबल रेट पे जो है कार्ड्स मिल रहे हैं, बेचारा gamer कहाँ से बनाएगा पीसी।
हाँ, ये बिल्कुल ख़त्म नहीं हुई है और ये चलेगी भी क्योंकि प्रॉफिटेबल है। आप अभी मार्केट में चले जाओ, वही एक सब लोग आशा बांधे बैठे हुए हैं कि सस्ते होंगे सस्ते होंगे।
हम्म।
और मैं सही बताऊंगा आपको, <laughs> मैं मैं इसमें निराशावादी बातें करूंगा आज के podcast में। <laughs> ये ग्राफिक कार्ड सुधर जाएंगे तो कुछ और बवाल आ जाएगा, कभी रैम का बवाल आ जाता है, कभी एसएसडी का आ जाता है, कभी सीपीयूज की कमी हो जाती है, कभी होता है कि टेक्नोलॉजी बदली नहीं रही है सीपीयूज में, तो प्रॉब्लम तो चलती रहेगी।
हाँ।
अब जिसके पास पैसे होते हैं वो खरीद लेता है, जैसे जो बीस हज़ार का पीसी बनाता था, अगर आज उसे साठ हज़ार देने पड़ रहे हैं तो जिनके पास पैसे हैं वो दे रहे हैं और गेमिंग कर रहे हैं।
बाकी जैसे आपने बीच में बात करी थी कि ज़्यादातर गेमर्स जो हैं वो बच्चे ही हैं, बड़े तो बहुत कम ही करते हैं इंडिया में गेमिंग। तो ऐसा हो सकता है कि जैसे अभी करंटली जो मोबाइल गेमर्स हैं वो आगे चल के पीसी गेमर्स बन जाएं।
हम्म। देखिए, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है, ये तो सब एक्सेप्ट करते हैं कि मोबाइल जो गेम्स हैं उनसे ज़्यादा बेटर होते हैं पीसी गेम्स और कंसोल्स गेम्स। इसमें कोई भी डाउट नहीं है, किसी को भी शक नहीं होना चाहिए इस चीज़ में।
हम्म।
वो ज़्यादा एंटरटेनिंग होगा, स्टोरी गेम्स जो ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं आप वो ज़्यादा एंजॉय कर पाओगे एक बड़ी स्क्रीन पे कीबोर्ड माउस के साथ। वो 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 एक्सपीरियंस ही अनलिमिटेड होता है। आप हेडफोन्स लगा सकते हो अच्छे अच्छे, पूरा सेटअप आपका एंजॉयबल होगा। मतलब मैं तो छोटी बातें कर रहा हूँ, अमेरिकन बातें करोगे आप तो बहुत कुछ हो सकता है, आपका एक्सपीरियंस आसमान छू सकता है। लेकिन इसके बाद मैं ये भी कहना चाहूंगा कि वो जो पैसों की बात होती है उसकी वजह से एक बैरियर है।
IG आपका कभी मन किया अपना स्टोर खोलने का या फिर अपना प्री बिल्ड पीसीज का प्लेटफॉर्म बनाने का?
अरे मे, मेरा तो आज से मेरा जमाने पहले से मन था। लोग मुझसे बिल्कुल, आप ये समझो कि जैसे ही थोड़ा सा लोगों को ये पता चल गया कि मैं अलीगढ़ यूपी में रहता हूँ, तो आप ये समझो हंड्रेड किलोमीटर के रेडियस में कई लोग तैयार थे कि हम आ जाएंगे। फिर आप ये समझो, लेकिन मैं इसमें गया क्यों नहीं, प्रॉफिट बहुत ज़्यादा था। मेरा एक उसूल है कि फोकस मैं एक ही चीज़ पे करना चाहता हूँ। मैं मैं उसमें प्रॉफिट बहुत कमा सकता था, लेकिन मैं उस तरफ अपना फोकस ले आना ही नहीं चाहता।
हम्म।
मैं आपको सही बात बताऊं, प्रॉफिट था उसमें, आज तो तब भी हालत बहुत ख़राब है ग्राफिक कार्ड वगैरह की, तब तो बहुत अच्छी थी। और मैं ये भी ये बिजनेस खोलने का मन तो सबको करता है, प्रॉफिट भी सबको दिखाई देने लगता है, लेकिन मैं एक और सवाल भी पूछता हूं कि फाइव इयर्स में इसका क्या फ्यूचर रहेगा या टेन इयर्स में कितना रहेगा।
हम्म।
मेरी कोशिश ये है कि आज इस समय अगर मैं किसी फील्ड में जा रहा हूं तो अगले दस साल तक वो फील्ड ग्रो करे, और मैंने जो काम किया है उस दस साल की फील्ड में, वो जो मैंने अपना काम इकट्ठा किया है वो सारा भी मुझे बेनिफिट देता रहे अगले दस साल तक। मुझे थोड़ी सी ये प्रॉब्लम्स नज़र आ रही थी इस पीसी वाले बिजनेस में, इसलिए मैंने ऐसे अप्रोच नहीं किया। किसी मैंने podcast में सुना था या बुक में पढ़ा था, आ, आ, मैं चलिए वो सोर्स छोड़े दे रहा हूँ, उसमें बात कुछ इस तरीके से थी कि आप अगले दस साल में क्या अचीव करने वाले हो, ठीक है, वो आप बताओ दस साल में क्या अचीव करने वाले हो कि यहाँ पहुंच जाओगे, ये कर लोगे, ये अचीव कर लोगे। अब अपने आप से आप ये क्वेश्चन पूछो कि मैं वो चीज़ छः महीनों में क्यों नहीं कर सकता, क्या चीज़ है, क्या रिसोर्सेज की कमी है कि वो छः महीनों में नहीं हो रही है, क्या टीम नहीं है आपके पास, क्या पैसे नहीं है इस समय आपके पास, क्या समय की कमी है, क्या कमी है आपके पास जो दस साल की चीज़ है वो आप छः महीनों में नहीं कर सकते हो। आपको कुछ क्वेश्चंस के बड़े मज़ेदार जवाब मिलेंगे कि दस साल में जो मैं करने वाला था टीम नहीं है मेरे पास। कई बिजनेस बिजनेस होल्डर्स की इस समय ये बड़ी प्रॉब्लम है कि मेरे मैं डेलीगेट करना नहीं जानता या फिर मैं आउटसोर्स करना नहीं जानता हूं, वो मुझे सीखना है, टीम क्रिएट करनी है, जो दस लोग मिलके काम कर लेंगे वो मैं अकेला नहीं कर पाऊंगा। अब आपको एक जवाब मिला, अब आप उसकी तरफ काम करना शुरू कर दोगे। जो आप काम करते तीन साल बाद डेलीगेशन वगैरह का, वो आपने आज से पहले दिन से ही शुरू कर दिया है। तो इस तरह के आप क्वेश्चंस अपने आप से पूछोगे तो जरूर कुछ होगा।
तो रेवेन्यू Sources में जनरली मतलब कोई भी यूट्यूब चैनल पे जाओ, टिप्स के चैनल पे, तो एडसेंस, एफिलिएट मार्केटिंग और एक स्पॉन्सरशिप का, ये तीन मेनली सबसे पॉपुलर है जो कहे जाते हैं।
हम्म।
इनके अलावा कोई रेवेन्यू Sources पॉसिबल है IG यूट्यूब से?
आप ये एफिलिएट कमीशन का जो काम कर रहे हो वो ये कर रहे हो कि आप कंटेंट बनाते हो और दूसरी कंपनी का सामान बिकता है, उस पर आपको थोड़ा सा कमीशन मिल जाता है। वो कमीशन क्या होता है, चार परसेंट परसेंट से लेकर दस परसेंट तक। तो आप एक काम करो ना, आप अपना ही प्रोडक्ट बेचो जो भी हो, आपको पता चलेगा कि मार्जिन होते हैं दो सौ तीन सौ परसेंट तक, जो कि बहुत बड़ा प्रॉफिट है। और आपके लोग भी खुश रहेंगे, आपको भी ज़्यादा प्रोडक्ट अच्छा वो प्रॉफिट होगा, और आप उस प्रॉफिट से अपना प्रोडक्ट और अच्छा बनाओगे, आपका व्यूअर और ज़्यादा खुश होगा।